गाइस स्वागत है आपका मेरी नई वीडियो में। बात करने वाले हैं luna coin के बारे में। एक बहुत इंपॉर्टेंट अपडेट निकल के आ रही है luna coin की तरफ से, तो मैं आपको बताने वाला हूं। और साथ ही साथ ये अपडेट ऐसी है जो कि क्रिप्टो करेंसी मार्केट के ऊपर भी इंपैक्ट डाल सकती है, तो ध्यान से सुनिएगा मैं आपको क्या बताने जा रहा हूँ। क्रिप्टो का फ्यूचर क्या होने वाला है इस केस के बाद मैं आपको ये भी बताने यहाँ पर जा रहा हूँ। गाइस अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मार्केट की सारी अपडेट मैं कोशिश करता हूँ कि आपके लिए सबसे पहले लेके आ जाऊँ, और ये कोशिश में मैं कामयाब भी रहा हूँ और लगातार कोशिश करता भी रहता हूँ। गाइस बहुत टाइम लगता है, पहले आपकी पूरी रिसर्च करनी पड़ती है, डेढ़ से दो घंटा देना पड़ता है एक वीडियो को, तब जाके शूट करता हूँ, फिर आपके लिए लेके आता हूँ। गाइस अगर मेहनत लगती है आपको कि आपका भाई मेहनत करता है, तो भाई बस इस वीडियो को एक लाइक कर देना, चैनल को आप सब्सक्राइब कर लेना, नहीं करा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना, और कर दिया है सब्सक्राइब तो भाई एक बार चेक कर लो कि आपने बेल आइकन दबा के रखा है या नहीं दबा के रखा। Telegram पर नहीं जुड़े तो जुड़ जाना, क्योंकि free of cost crypto call वहाँ पर आपको मिल जाएंगी, कमेंट बॉक्स में आपका लिंक है। चलिए बात कर लेते हैं मुद्दे की। मुद्दे की बात क्या है, देखिए यहाँ पर मैंने आपको बताया था कि भाई tera luna के ऊपर यहाँ पर इन्वेस्टिगेशन चल रही है साउथ कोरिया में। साउथ कोरिया के जो रूल्स हैं वो बहुत ही तकड़े हैं, ठीक है, वो किसी और कंट्री से मुकाबले बहुत ही ज़्यादा तकड़े हैं। वो हमेशा जब भी इन्वेस्टिगेट करते हैं तो पूरी डेप्थ में जाके यहाँ पर इन्वेस्टिगेट करते हैं। अब ये आपकी इन्वेस्टिगेशन चली रही थी Luna फाउंडेशन के ऊपर, लेकिन क्या आपको पता है कि जो इन्वेस्टिगेटर है, यानी कि जो इस केस को अब इन्वेस्टिगेट कर रहा है, वो साउथ कोरिया की सबसे बड़ी फर्म है, जो कि इन्वेस्टिगेशन में सबसे बड़ी फर्म मानी जाती है। फर्म का नाम मैं आपको बताऊं तो फर्म का नाम है आपका यू यूविदो ग्रिम रीपर, ठीक है। ये फर्म का नाम है, जैसे कि इंडिया में आपका यहाँ पर सीबीआई है, इसी तरह से यहाँ पर आपका क्या है, यहाँ पर आपका यूविदो ग्रिम रीपर है, ठीक है। ये बहुत बड़ी फर्म है, बहुत जानी मानी फर्म है, और माना जाता है कि टॉप फर्म्स में आती है साउथ कोरिया के, और पूरी दुनिया में भी माना जाता है कि साउथ कोरिया की ये फर्म ऐसी है जिसने कि बाल की खाल तक भी निकाल के ले आती है। तो देखने वाले हैं क्या बाल की खाल निकलेगी इस केस में। हालांकि ये जो टीम है ये पिछले ढाई साल से नहीं थी, ठीक है, थी मतलब पहले, लेकिन पिछले ढाई साल से एक्टिव नहीं थी। अब इस केस के लिए ये टीम स्पेशली यहाँ पर एक्टिव की गई है, यानी कि ये केस इतना बड़ा है साउथ कोरिया के लिए कि साउथ कोरिया किसी भी किसी भी कंडीशन में इस केस को यहाँ पर सॉल्व करना चाहता है और जानना चाहता है कि आखिर इसमें गड़बड़ क्या है। मैं आपको बता दूं इतनी बात क्यों बढ़ी, क्योंकि लगभग यहाँ पर साउथ कोरिया के 2.8 लाख हैं लोग जिन्होंने यहाँ पर luna coin में आपका इन्वेस्टमेंट करा था। अब वो लोग परेशान हैं, सुसाइड तक आ गए हैं, ठीक है। कुछ लोग तो इतने परेशान हो गए कि भाई घर तक में घुस गए हैं यहाँ पर, ठीक है। अब मैं आपको टीम का थोड़ी फॉर्मेशन बताता हूँ। इसमें लगभग 48 लोग हैं जो कि टॉप लीडिंग लोग हैं जो कि इस टीम में हैं। इसमें लगभग आपके साथ आपके रिसर्चर हैं, सात सात जिसको बोलते हैं हम टेक्निकल लैंग्वेज में प्रोसिक्यूटर्स, ये हैं सात, और ये इसमें साथ साथ आपके एम्प्लॉयज़ भी हैं। तो लगभग 48 लोगों की टीम है जो कि अब यहाँ पर Luna के ऊपर पूरी रिसर्च करके ला रही है, ठीक है। अब बात कर लेते हैं, चलो ये तो हो गया कि यहाँ पर किस तरह से रिसर्च होने जा रही है अब, और एक बहुत अच्छी रिसर्च होने जा रही है, ये तो हमको यहाँ पर पता चल गया।
और साथ ही साथ मैं आपको बता दूं, एक टैक्स चोरी का आरोप भी लगा है और ये केस तब से ज़्यादा यहाँ पर सुर्खियों में आ गया है साउथ कोरिया में, जब से पता लगा है कि भाई लगभग डो जोन ने 78.5 मिलियन का टैक्स चोरी करने का पूरा जुगाड़ बांध लिया था और अपना बोरिया बिस्तर बांध के भाई साहब जो हैं वो आपका साउथ कोरिया से कहाँ ले जाना चाह रहे थे फर्म को, वो आपका सिंगापुर ले जाना चाह रहे थे और सेटल भी हो गए थे। लेकिन ये नहीं पता था कि भाई किस्मत में पड़ जाएंगे पत्थर और पत्थर पड़ने के बाद Luna फाउंडेशन यूएसडीटी डाउन हो जाएगा और ये सब कुछ हो जाएगा। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर कुछ और न्यूज़ के बारे में। अब मैंने आपको क्यों बोला कि भाई ये जो है ये आपका क्रिप्टो करेंसी के ऊपर भी इम्पैक्ट डाल रहा है, ये आपका क्रिप्टो का भी नाम यहाँ पर ख़राब कर रहा है। काफ़ी लोग आप मेरे से कहते हैं कि भाई क्रिप्टो एक स्कैम है, वो आपका मानना होगा क्रिप्टो स्कैम है, लेकिन जब ऐसे डंप करते हैं तो भाई गलती आपकी भी नहीं है, आपको ये स्कैम ही लगेगा। तो सबसे पहले मैंने आपको न्यूज़ दे दी थी कि एक बहुत बड़ी फर्म है आपकी पेंटेरा कैपिटल, जो कि आपके इन्वेस्ट मतलब जो कि आपका इन्वेस्टमेंट करती है, तो उसके लगभग यहाँ पर 170 मिलियन इन्वेस्टमेंट था luna coin में, जो कि इसने डंप से पहले ही निकाल लिया। तो एक शक जाता है इसके ऊपर, मैंने ऑलरेडी आपके ऊपर वीडियो बना दी है, आपके लिए वीडियो बना दी है। एक शक जाता है कि भाई हो सकता है कि इस कैपिटल को पता हो और उसका भी हाथ हो यहाँ पर लूना डंप में। अच्छा, अब साइड इफेक्ट की बात कर लेते हैं। सबसे पहले जो साइड इफेक्ट अभी बिल्कुल लेटेस्ट न्यूज़ निकला गया निकल के आई है, ऑस्ट्रेलिया का एक बैंक है जिसका नाम है आपका कॉमनवेल्थ। ये बेसिकली आपके पहले इन्वेस्टमेंट के लिए पूरी एक्सेस देता था क्रिप्टो में, यानी कि ये आपका एक ऐसा बैंक था जो कि हेल्प करता था प्रोजेक्ट को, क्रिप्टो करेंसी को, क्रिप्टो करेंसी में इन्वेस्टमेंट करने के लिए, यानी कि लोगों को सीधा एक्सेस देता था कि भाई आप क्रिप्टो करेंसी में यहाँ पर क्या कर सकते हो, इन्वेस्टमेंट कर सकते हो। कुल मिला के मैं आपको बताऊं तो एक ब्रिज के तौर पे काम कर रहा था ऑस्ट्रेलिया में क्रिप्टो करेंसी इन्वेस्टमेंट में और लोगों के बीच में, ठीक है। अब इसने क्या करा है, कॉमनवेल्थ वेल्थ गेम, ये जो आपका कॉमनवेल्थ गेम मैं कह रहा हूँ, कॉमनवेल्थ बैंक है ये, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया का है। तो इसने क्या कर दिया, इसने कर दिया भाई वो सब कुछ बंद कि अब से हम कोई भी ऐसी सर्विस नहीं देंगे जिसमें आपका क्रिप्टो का नाम भी जुड़ेगा। तो भाई बहुत ही आपके बियरिश न्यूज़ है ऑस्ट्रेलिया की तरफ से और क्रिप्टो के ऊपर डेफिनेटली यहाँ पर आपका इम्पैक्ट डालने वाली है। दूसरी बात क्या है, मैं क्यों कह रहा हूँ कि इसने गुडविल यहाँ पर ख़राब करी है कहीं ना कहीं क्रिप्टो की। यहाँ पर देखिए एक आपका, जैसे कि मैंने आपको बताया, पनामा जो है आपका एक कह सकते हो एक स्टेट है, एक आपकी कंट्री है, उसके प्रेसिडेंट यहाँ पर एक लॉ लाने वाले थे क्रिप्टो के ऊपर रेगुलेट करने के ऊपर, लेकिन भाई अब वो रेगुलेशन भी यहाँ पर नहीं होगी। ऐसे ही बहुत सारे केस निकल के आए हैं आफ्टर लूना की लोग यहाँ पर कतरा रहे हैं अब क्रिप्टो करेंसी मार्केट में। इवन कंट्रीज यहाँ पर बियरिश न्यूज़ लगातार दे रही हैं, क्यों? क्योंकि यहाँ पर लूना में डंप हो गया। तो भाई मेरे हिसाब से बहुत ही ये बियरिश है, बहुत ही ज़्यादा बियरिश एक You can say कि क्रिप्टो करेंसी मार्केट के लिए। luna coin में जो हुआ हमको पता है, ठीक है, luna coin में हमने यहाँ पर लॉस करा, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि क्रिप्टो करेंसी मार्केट का अब नाम खराब हो रहा है ड्यू टू लूना। तो इसको जितनी जल्दी हो सके उतनी जल्दी यहाँ पर सही करना चाहिए और भाई एक एग्जाम्पल सेट करना चाहिए जो नए इन्वेस्टर आने वाले हैं, क्योंकि हम तो यहाँ पर मार्केट में हो चुके हैं भाई पुराने, आप और मैं। अब जो नए लोग आएंगे उनके बीच में एक यहाँ पर होना चाहिए कॉन्फिडेंस इन्वेस्टमेंट करने का। चलिए अब बात कर लेते हैं यहाँ पर यूएसटी के बारे में। जो यूएसटी आपका स्टेबल टोकन है जिसकी वजह से ये पूरा काम हुआ है, ये पूरा खेला जो चल रहा है आपका यूएसटी की वजह से चल रहा है। तो उसका जो आज ट्रेडिंग प्राइस था वो लगभग यहाँ पर 0.08 था, यानी कि आप देख सकते हो जो एक प्राइस होना चाहिए आपका डॉलर से पैक्ड सेवेंटी फाइव रुपीज़, वो आज के डेट में यहाँ पर 0.08 डॉलर के करीब यहाँ पर चल रहा है। मान सकते हो आप कुछ पैसे के करीब ही यहाँ पर चल रहा है। तो कितनी ही गलत बात है मेरे भाई, कितने ही लोगों ने इसको मतलब लूना ने डुबा दिया। इस पर जितनी जल्दी हो सके उतना जल्दी यहाँ पर कुछ ना कुछ आना चाहिए। और अच्छी बात यह है कि अब जो है साउथ कोरिया ने अपनी सबसे बेस्ट फर्म लगा दी है इन्वेस्टिगेशन के लिए। देखते हैं इसका क्या रिजल्ट निकल के आता है। गाइस वीडियो पसंद आई तो वीडियो को आप लाइक कर देना, वीडियो को आप शेयर कर देना। Bye, take care and be safe.